जय श्री हरि। Spiritual Gyan में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। 19 जून से आषाढ़ माह के गुप्त नवरात्रे आरंभ हो रहे हैं। इन नवरात्रों में महाविद्याओं की उपासना की जाती है। दस महाविद्या मानी जाती हैं। शीघ्र फलदायी होती है इन दस महाविद्याओं की उपासना। आषाढ़ महीने के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि की शुरुआत उदया तिथि के अनुसार 19 जून से नवरात्रि आरंभ होने जा रही है। 28 जून को नवरात्रि समाप्त होगी। इस दिन सुबह नौ बजकर तेईस मिनट से लेकर सात बजकर सत्ताईस मिनट तक कलश स्थापना के लिए शुभ मुहूर्त माना गया है। हिंदू पंचांग के अनुसार साल में चार बार नवरात्रि मनाई जाती है, दो गुप्त नवरात्रि और दो प्रकट नवरात्रि। इस बार 19 जून से आषाढ़ माह की गुप्त नवरात्रि मनाई जाएगी। आषाढ़ गुप्त नवरात्रि को गायत्री नवरात्रि के नाम से भी जाना जाता है। ये मुख्य रूप से भारत के उत्तरी राज्यों हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में मनाई जाती है। कई लोग गुप्त नवरात्रि को नौ रातों का रहस्य भी कहते हैं। गुप्त नवरात्रि में भी नौ दिन देवी की आराधना की जाती है। माँ को खुश करने के लिए भक्तों को नवरात्रि का बेसब्री से इंतजार रहता है। गुप्त नवरात्रि के दौरान महाविद्याओं की पूजा बहुत ही गुप्त तरीके से की जाती है। तंत्र और मंत्र के सहारे कुछ लोग बड़ी-बड़ी सिद्धियां प्राप्त कर लेते हैं। मान्यताओं के अनुसार भगवान श्रीराम ने खोई हुई शक्तियों को प्राप्त करने के लिए गुप्त नवरात्रि में ही साधना की थी। तो चलिए जानते हैं कब से शुरू होगी आषाढ़ माह की गुप्त नवरात्रि। ऋतुओं के संधिकाल से ही है नवरात्रि का संबंध। कहते हैं नवरात्रि का संबंध ऋतुओं से है। दो ऋतुओं के संधिकाल के समय नवरात्रि का यह पर्व मनाया जाता है। संधिकाल का अर्थ है एक ऋतु का खत्म होना और दूसरी का शुरू होना। आषाढ़ महीने की नवरात्रि के समय ग्रीष्म ऋतु का अंत होता है और वर्षा ऋतु की शुरुआत होती है। आइए जान लेते हैं कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त। गुप्त नवरात्रि की पूजा के लिए कलश स्थापना का मुहूर्त 19 जून को सुबह पाँच बजकर तेईस मिनट से शुरू होकर सात सत्ताईस तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त में भी कलश स्थापना की जा सकती है, वो ग्यारह पचपन से लेकर के बारह पचास तक रहेगा। गुप्त नवरात्रि में इन दस महाविद्याओं की साधना करने का विधान है। नंबर एक माता काली, नंबर दो माँ तारा, नंबर तीन माँ धूमावती, नंबर चार माँ बंगलामुखी, नंबर पाँच माँ त्रिपुर सुंदरी, नंबर छः माँ भुवनेश्वरी, नंबर सात माँ छिन्नमस्ता, नंबर आठ माँ त्रिपुर भैरवी, नंबर नौ माँ मातंगी, नंबर दस माँ कमला।
क्या है गुप्त नवरात्रि की पूजा विधि? गुप्त नवरात्रि में आधी रात को माँ दुर्गा की पूजा की जाती है। पूजा के समय माँ दुर्गा की प्रतिमा को लाल सिंदूर और चुनरी चढ़ाई जाती है। चुनरी चढ़ाने के बाद माता को लाल फूल अर्पित करें और उनके समक्ष धूप दीप जलाएं। नारियल, फल, तिल और लड्डू बताशे का भोग लगाएं। लाल गुलाब के फूलों से मंदिर को सजाकर माता को लाल गुलाब की माला पहनाएं। सरसों के तेल का दीपक लगाकर आसन पर बैठ जाएं और फिर ओम दुम दुर्गाय नमः मंत्र का जाप करें। संभव हो तो अर्गला स्रोत का भी पाठ अवश्य कर लें। इसके बाद माता की आरती उतारें। हर तरह का कल्याण यदि आप चाहते हैं तो निम्न मंत्र का जाप करें। सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। स्वास्थ्य एवं सफलता के लिए जिस मंत्र का जाप करना है वो है देही सौभाग्यम आरोग्यम देही में परम सुखम रूपम देही जयम देही यशो देही दिशो जही। बाधा मुक्ति एवं धन पुत्र प्राप्ति के लिए सर्वबाधा विनिमुक्तो धन धान्य सुतान्वितः मनुष्यो मत प्रसादेन भविष्यति न संशयः। तन और मन से सुंदर पत्नी के लिए पत्नीम मनोरमा देही मनोव्रतानुसारिणीम तारिणी दुर्ग संसार सागस्य कुलोद्वभाम। गरीबी दूर करने के लिए दुर्गे स्मृता हर्षि भतीम शेजस जंतु स्वस्थे स्मृता मतीम त्रिव शुभाम ददासी दरिद्र दुख भयहारिणी कातव धन्य सर्वोपकार कारणाय सदार्थ चित्ता। वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.